स्वागत है आपका मेरी channel all in one grow पर। आज हम बनाने वाले हैं दाल और चावल का एकदम नया नाश्ता। इसके लिए हमने एक कप चावल लिए हैं और आधा कप दाल ली है। दाल और चावल को एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। इसे हम अच्छे से दो या तीन पानी से धुलकर साफ कर लेंगे। देखिए, दाल और चावल को अच्छे से धुलकर हमने साफ कर लिया है। अब इसमें पानी लेंगे और चार घंटे के लिए इसे भिगाकर रख देंगे, जिससे दाल और चावल अच्छे से फूल जाएंगे। अब इसे ढककर साइड में रख देंगे। देखिए, दाल चावल को रखे हुए चार घंटे हो गए हैं। दाल चावल बहुत अच्छे से फूल गए हैं। अगर आपके पास दाल चावल भिगाने का समय नहीं है तो आप दाल चावल को भून लें और उसे हल्का सा क्रिस्पी होने दें, फिर उसके बाद पाउडर बना के ले सकते हैं। अब हम इसका पानी निकाल देंगे और इसे ग्राइंड करेंगे। देखिए, अच्छे से पानी निकाल दिया है। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे, जार लेंगे और हमें इसे थोड़ा-थोड़ा कर कर ग्राइंड करना है। और हमें इसे ग्राइंड करने के लिए पानी का यूज़ नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा मठा ले सकते हैं। ढक्कन बंद कर देंगे। देखिए, अच्छे से नहीं पिस रहा है, थोड़ा सा मठा ले लेंगे। दोबारा से इसे चला लेंगे। देखिए, हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। हमने इसे थोड़ा सा दरदरा रखा है, एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाया है। आप चाहें तो इसे एकदम बारीक भी पीस कर पीस कर ले सकते हैं। अब एक बर्तन में इसे निकाल लेंगे। सभी को पीस कर निकाल लेंगे। मठा हमने खट्टा वाला लिया है। खट्टा वाला मठा बहुत बढ़िया लगता है टेस्ट में। देखिए, हमने इसे पीस कर निकाल लिया है। अब इसमें हरी मिर्च लेंगे। हरी मिर्च आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। शिमला मिर्च लेंगे, प्याज लेंगे, हरा धनिया लेंगे, अजवाइन लेंगे, नमक लेंगे स्वाद अनुसार। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने इसमें शिमला मिर्च ली है, आप चाहें तो और सब्जियां ले सकते हैं।
देखिए, इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। दाल और चावल को हमने मठे के साथ पीसा है, इसलिए ये बहुत खट्टा है। आपको और खट्टा चाहिए तो आप इसमें नींबू भी ले सकते हैं। अब हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट पे रखेंगे। देखिए, जब तक हमारा बैटर रेस्ट के लिए रखा है, हम एक चटनी तैयार कर लेते हैं अपने नाश्ते के लिए। हरा धनिया लिया है, एक जार लेंगे, इसे तोड़कर जार में रखेंगे। चार लहसुन की कलियाँ ली हैं, हरी मिर्च ली हैं, जीरा लेंगे, नमक लेंगे स्वाद अनुसार, थोड़ा सा मठा लेंगे। अब इसे पीस लेंगे। देखिए, हमने इसे पीस लिया है, एक बर्तन में निकाल लेंगे। देखिए, इसी जार में मठा लेंगे और इसे अच्छे से साफ करके इसी में डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए, चटनी तैयार है। इसे रखे हुए आधा घंटा हो गया है। अब मीठा सोडा लेंगे, आधा चम्मच गर्म तेल लेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए, तेल को अच्छे से हमने मिला दिया है। अब हम इसका नाश्ता तैयार करेंगे। देखिए, तेल गरम हो गया है। अब इस प्रकार से हम पकौड़े की तरह इन्हें डालेंगे। एक बार में कढ़ाई में जितने आए आ जाए उतने लेंगे। अब गैस को सिम कर देंगे और इसे धीमी आंच में अच्छे से सेकेंगे अंदर तक। देखिए, ये सिक कर ऊपर आ गए हैं। अब हम इन्हें पलट देंगे। देखिए, इन्हें अच्छे से पलटते हुए क्रिस्पी होने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। देखिए, ये कितने बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है इसमें, अंदर तक अच्छे से सिक गए हैं। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे।
देखिए, हमने इसे निकाल लिया है, बाकी के भी हम निकाल लेंगे। देखिए, दाल और चावल का नाश्ता बन के तैयार है। बहुत बढ़िया बना हुआ है, खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। आप इसे सर्दी में ज़रूर ट्राई करें। और देखिए, बाहर से एकदम क्रंची और अंदर से एकदम सॉफ्ट, आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video.